जब गाइस बात आती है एक बजट फोन के डिरुबिटे चेक किरने के इस्पेशली वो फोन जो आपको दस जार के अंदर मिलता हो तो काफी कॉंप्रमाइसेज हमें देखने को मिलते हैं और एक माइंड सेट भी होता है कि फोन सस्ता है तो ऑबिसली हम एक्सपेक्ट नहीं कर लगती है वैसे हमने इन्फिनिक्स वरांड के दो फोन पास में ठ्राइब की है आज हमारे पास है इन्फिनिक्स आट एड तो देखते हैं कैसा कंस्ट्रेशन इस फोन का है क्या फोन डिरेबल इकिन है थोड़ा सा है और डिस्प्ले का इस काफी बड़ा है तो जनली इस तर अबसी आवाज होती है अगर आप पॉली कोशिश करते हैं ऐसे मेजर स्क्रेश तो नहीं पड़ने के बटने भी एक्सेलेंटर माइनस प्रचेस आपकी फोन पर पर सकते हैं कुछ ऐसा दिख सकता है जितनी भी लेबल्स है यानि की एफ सी प्रांडिंग्स या कंपनी का जो क्या रहा है तो यहां काफी आसानी से मैं कट कर पा रहा हूं यानि की पैनल उतना स्ट्रांग नहीं है यासा एक रियल में we 5 हमने देखा था सेम 200 ग्राम को फोन है 6.5 इंशे लेकिन काफी थिक पैनल है बहुत ही आसानी से नहीं कट पा रहा था तो वो फोन ड्रॉप्टस म की नहीं होता है तो इस तरह की सब्सक्राइब यहीं शिकायत है पहली है कि यह समय के साथ जरूर हट जाती है मेरे कुछ प्लास्टिक है आप पेंट डाल के इस यूणी बॉडडी बना सकते हैं तो शायद एस अपने सकती है लॉंग टाम यूज बॉड़ बटन अब दिन में पचास बार तो रस पा जितने बाद में लॉग करते होंगे तो शायद पेंट में चूटने लगे लेकिन बटन लेकिन ब काफी टाइट लगे हैं बाहर नहीं आ रहे हैं पिछली कुछ फोन्स के हमने जो बहुत से ब्रांट के ट्राई के थे बटन बाहर आने लगे थे यहां पर कंस्ट्रक्शन अच्छा दिया गया है कैसा बना है यह भी चेक करते हैं तो यह हाड प्लास्टिक है कोई मेश नहीं है यह पतली से जाली होती है जो बहुत से फोन में आसानी से कड़ जाती है बाहर आ जाता है लेकिन यहां पर एक ठीक प्लास्टिक है जो की काफी अच्छी चीज है इस प्राइस रेंज में और अच्छने के बाद मैंने वॉइस कॉल करें के चेक किया था मुझे आवाज में कोई प्लूग नहीं आई वॉइस कॉल क्लियर्टी पर्फेक्टी ओके थी जैसे पहले थी फिंगर प्रिंट सेंसर देखते हैं कैसा है इसकी फॉंक्शनालिटी एफेक्ट होती होती है यहां तो अगर आप इतना बैडली डैमेच्ट वह प्लास्तिक है अगर एक च्छोटा सा मेटल होता है तो दिखने में लुग काफी अच्छा हो जाता तो अगर आप इतना बैडली डैमेच्ट तो भी वह काम करेगा रियर कैमरे का जो प्रेम है वह सिंगल कलर का है यानि की यूनी बॉड़ी है जैसा मैं कह रहा था यूनी कलर यूनी बॉड़ी वाले अच्छे होते हैं वह यहां पर फैंसी नहीं लगाए गया करद सिल्वर या गोल्ट पेंट ज अधर जाता है जो ग्लास है वह कैसा है वह भी चेक करने कोशिश करते हैं अफी तक फिनिक्स के दोलों फोल में हमें ऐसा लगा कि इसक्वाल्टी तर्मस में अच्छी है तो मैं काफी जादा प्रेशे लगाने कोश्च कर रहा हूं देखते हैं स्कुर्च लगता नहीं लग स्क्रीन पे कोई साउंड नहीं आ रहा है तो यूज करने में आपको काफी अच्छा लगेगा और काफी क्लोस देखने पर मुझे कुछ माइनर से हेलाइन स्क्रेश देखने जो की परफेक्टली एक्सेप्रेबल है इवन ग्लास सिक्स तक के फूल में भी ऐसे स्क्रेश करने जुरूरी है कि ऐसा कंश्रिक्शन ने को कि पांस में मेरे कुछ पूंस के स्प्लेश धैमेज कर दिये हैं तो यहां पर मिझे दो चीज अच्छी दिख लिए है पहली चीजी है यहां पर मैटल और प्लास्टिक का कॉमनेशन यूज कि काफी रेर है जो कि काफी रेर है सिंगल प्लास्टिक होते हैं यहां पर मेटल कॉमनेशन है अब आ रही है गाइस प्लेश टेस्ट करने की सिम ट्रे पर हमने देखा था एक छोटा सा रवराइज कोटिंग लगी थी तो क्या आपका फोन उससे सॉट आफ स्प्लेश प्लेश प्लेश करते हैं तो हम सिक्स्ट स्प्लेश टेस्ट है इंकेस कुछ होता है तो आपका फोन इमिरेटली डेट हो जाना चाहिए मैं अचली टाइम मेरे श्टार्ट करना भूल गया था और गइस नाइनटी सेकंड हो चुका है फोन को बाहर निकालते हैं देखते हैं क्या पको फोन वर्किंग कंडिशन में है किलिंग है फोन तो मैंने क्लीन कर लिए चली सभी चीज़ी वेरिफाई करते हैं तो कि पिंगर पिंट सेंसर अनॉक कर रहा है और बटन भी ऊफार से थेंट हैं और किते वालिम बटन भी वह तरहें कोई प्राप्प्राइब नहीं ते हैं टिर्जिंद्व प्रकेंद नहीं आई है और यहां पर भी कोई पहनी अंदर नहीं गए USP port वर्क कर रहा है बैटरी human अबड़ने कि उसीपोर्ट भी वर्क के AlorsGM अब हैटफोन जेड के स्लॉट परिफाई करते है स्पीकर्स वाल्यूम फुल करता हूँ तो स्पीकर्स स्टॉप हो गया है यानि कि स्पीकर्स अब काम नहीं कर रहे हैं जैसे आपने देखा फुल वॉल्यूम पर है फिर भी यहां से कोई वॉल्यूम नहीं आ रहा है अब बारी है बेंट टेस्स एंड डिस्टॉशन टेस्स परफॉर्म करने की एक ही फोन अभी तक डिस्टॉशन टेस्स फेल हुआ है आप उसका डिस्क्रिशन लिंक में पास सकते हैं हलकी से कुछ आपको आवाज देख रहे होगी क्रैकिंग सी मतलब में भी कोई पार्ट अंदर रब कर रहे होंगे लेकिन अभी भी फोन वर्किंग में है तो यहां पर ऐस सच ऐसा कोई साउंड नहीं आ रहा है क्रैकिंग का जो हमें S4 में सुनाई पड़ रहा था तो हमसे से पहले यहां को स्क्रीन साइट से बेंड करते हैं देखते हैं क्या कुछ यहां पर डाइमेज होता नहीं होता है पावर पटें के राउंड में जहां पहले हमने देख चुके थे और राइट 3,2,1 जैसे आपने दिखा यहां पर यह हलका सा प्लास्टिक बाहर आ जा रहा मतलब यह काफी पतली सी यहां पर लेयर लगाई गई है केस बहुत थिक नहीं दिख रहा है आप दुबारा दिखिएगा अगर आप यहां पर देखेंगे हलका सा यहां पर वॉल्लिम बटन के सामने कुछ प्राब्लम आ जा रही थी फोन में हलका सा फ्लेक्स आ चुका है हलका से यहां पर देखेंगे माइनर सा फ्लेक्स है फोन में पहुचाता नहीं है तो होफली वो चीज फिक्स जाने चाहिए अगर हम rear side से bend करते हैं तेके display अभी भी working है कोई problem नहीं है okay back side से बिंकर देखते हैं क्या screen भार आती नहीं आती है right three two one जो flex आया था वो तो fix हो गया है लेकिन फोन इस तरफ से भी हलका सा बेंड हो गया क्यूंकि यह पॉलिक हो सकती है लेकिन अच्छी बात क्या है जैसे कि इंफिनिक्स S4 में यहां पे crack पड़ गया था यहां पे ऐसच कुछ नहीं हुआ है तो कंस्ट्शन में थोड़ा से इंपूइमेंट हुआ है अब गाइस अपनी लास्टेस पे आ चुके हैं तो से पहले मैं आपको एक अप्डेट एदू तो वाटर टेस्ट में आपको दिखाया था कि स्पीकर्स काम नी कर रहे थे लेकिन जब यह अपने आफ ड्राइप हो गए तो वर्क कर रहे है अग है वेट थोड़ा सा ज्यादा है पुराने फोन के कंपैरिसन में और होफुली ग्लास प्रेक्शन से होना चाहिए इसमें एजी ग्लास होता है गुरिला ग्लास नहीं नहीं असा ही तो सबसे पहले चलिए हम एक कैजूल स्टेस्ट स्टार्ट करते हैं अगर आपका फोन है कोई डैमेज नहीं हुआ है तो अब चलिए यूजर से स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इना एराउंड वेस्ट हाइट चार्जिंग तरफ से 321 नो क्रैक्स परफेक्ट्ली वर्किंग है अगे टॉप साइड 321 परफेक्ट्ली वर्किंग अब बॉटम से इंपक्ट्राइ वर्किंग पर चुर्ट्राइट तो से उत्षडाए करते हैं इन केसटेस बॉटम से तो इज पाइने अथ अबर प्लास्टेक्टि आपकि योईच्यस्या है यॉजरी अपनालियों शुद्स ये अउजरी होसी चा शिवर्ली लेते हैं याँ हर रेयरें ठाइट्स करता हूं कि नो प्रॉब्लम एंड फोन के डेड होने से पहले मैं आपको एक चीज दिखाना चाहता है जो मझे बहुत ही अच्छी लगी इस्पेशली बैटरी लाइफ अगर अभी आप देखें तो 15 परसेंटेज इसमें बचा हुआ है और अगर आप डिवाइस देखेंगे तो आठ गंटे 19 विनेट का स्क्रीन अंट अभी भी है चलता ही जा रहा है चलता ही जा रहा है तो प्रॉंस से भी ट्राइग करते हैं इस नहीं करें तो अब अभी तक कोई पर्ब्र नहीं है सबसे लाइस पोन जो ब्रेक हुआ था फ्रेंट पे आइस रियल्मी एक्स था औ इनकेस आप फोन से बात कर रहे हैं पान से चीफिट की एवरेज हाइट है और आपको फोन अगर एक्सिडेंटली ऐसे गिर जाता है तो नो प्रॉब्लम्स अभी भी ठीक है अब उसी डिरेक्शन यहनी की टॉप साइट से गजाते हैं 3-2-1 कोई ऐसे प्रॉब्लम नहीं है अभी भी वर्किंग है रियर साइड 3-2-1 कैमरा लेंज अभी ठीक है अगर आप यह देखना चाहरे हैं कि इन्फिनिक्स का स्मार्टफून कैसे बनता है तो मैंने आपको फैक्टी टूर दिखाया था वह भी आप चेक कर दीजिएगा लास्ट टेस्ट अगर हम स्क्रीन साइट से गिराते हैं आपको फोन अगर ऐसे गिर जाता है तो तो से पहले हम एक और इंपैक्ट कर लेते हैं चलिए यह बज़े से यहां पर देखे अब साफ हो गया अभी तक भी फोन ओके है लास्ट टेस्ट इस्क्रीन साइट से अगर हम गिराते हैं तो कांच बाहर निकले हैं तो शायद फोन आपका टूड़ गया है तो जैसे आपने देखा इस फोन का स्क्रीन टूड़ चुका है एंड यह डिस्प्लेज भी इसका बाहर आचुका है अगर मैं आपको यहां पर दिखा हूँ तो आप देखेंगे कि यह डिस्प्लेज पार्ट इसके बाहर मतब यह अगर आप फिक्स करेंगे तो शायद फिक्स हो जाए एंड फोन का डिस्प्लेज डेड हुए यह तो देखेंगे बैठ गया है बट फोन का डिस्प्लेज अ कम्क्लीटली क्रेक हो चुका है तो रीसेंट जो मझे लग रहा है इस फोन का ब्रेक होने का वो वेट तो नहीं क्योंकि हमने ऐसा ही इस वेट की कई फोन ट्राइक है जो पास हुए है इस स्क्रीन का साइज बड़ा है 6.52 इंचेस और लगबग 120 ग्राम दो चीजे हो सकती हैं जिसकी वज़े से इस फोन का डिस्प्लेज ट्रैक हुआ है तो इस चीजे फिक्स किया सकत है anyway guys thank you so much have a great day